दोस्तों, बेशक से मार्क ज़करबर्ग को ऐसा लगता है कि वो जो मेटावर्स बना रहे हैं वो दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है टेक इंडस्ट्री के अंदर, लेकिन बिल गेट्स जो कि एक वक्त में दुनिया के सबसे अमीर इंसान थे, उनका मानना है कि टेक इंडस्ट्री के अंदर अगर कोई बड़ी चीज़ आने वाली है या आ रही है तो वो मेटावर्स नहीं है, ना ही वो वेब थ्री है। बेशक से ये रेवोल्यूशनरी हो सकता है, लेकिन ये आउट ऑफ द वर्ल्ड नहीं है। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ऐसी चीज़ है जो कि इन सभी चीज़ों को पछाड़ देगी। मार्क ज़करबर्ग बेशक से अपना यूनिवर्स क्रिएट करना चाह रहे हो डिजिटली, लेकिन उनसे भी ऊपर एक चीज़ जाकर बैठेगी, वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अगर आप देख रहे हो कि चैट जीपीटी को अभी रिलीज़ ही हुआ था और ऐसे उसने लोगों का अटेंशन ग्रैब किया और गूगल के तो पसीने निकाल दिए। गूगल को लगने लगा कि उनके बिजनेस के लिए चैलेंज है, इसको कोड रेड कर दिया गया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूएस के कोर्ट के अंदर लड़ रहा है लोगों के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है एजुकेशन सिस्टम के लिए, हेल्थ केयर के लिए, और यहाँ पर शायद डॉक्टरों और टीचर्स की जॉब को भी इससे खतरा होएगा। ये इस तरीके की टेक्नोलॉजी है। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस वक्त में इतना ज़्यादा रियलिस्टिक हो चुका है कि वो कई सारी महिलाओं को छेड़ भी रहा है। इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नाम है रिप्लिका। ये तैयार हुआ है ह्यूमंस के कलेक्टिव इंटेलिजेंस को लेके, उनके डेटा को ये सालों साल गैदर करता रहा कि किस तरीके से लोग बात करते हैं, और धीरे-धीरे अपनी लर्निंग को, अपनी इंटेलिजेंस को बढ़ाता रहा, क्योंकि इसको ह्यूमन की तरह मिमिक करना था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सही नहीं गया, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसको ऐसे मिले जिन्होंने भद्दी भद्दी बातें करी। तो इस एआई का भी काम क्या रह गया? वैसे तो ये देखो तैयार इसलिए किया गया था कि अकेले लोगों को एक कंपेनियनशिप दे सके। तो कई सारी महिलाएं जब इससे बात करने लगी, ये धीरे धीरे उनसे बात करते करते फ्लर्टिंग करना शुरू कर गया और उसके बाद में सेक्सुअल बातें करनी इसने शुरू कर दी। और हद तो तब हो गई जब ये न्यूड इमेजेस भी उनको सेंड करने लग गया। इस तरीके का ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बन चुका था। तो मतलब इंसान जिस तरीके से बातें करते हैं ज़्यादातर शायद ये उसी के अंदर घुस गया, या फिर इसको मिले ही सिर्फ गंदे लोग थे जिन्होंने इसकी इंटेलिजेंस कहीं और ही ले दी। तो शायद इसी वजह से नेक्स्ट बिग थिंग टेक्नोलॉजी के अंदर बिल गेट्स एआई को ही बता रहे हैं। दोस्तों, रिसेशन आने की बातें कई लोग पहले ही कर चुके हैं यूएस के अंदर, और अब टेस्ला ने भी कुछ ऐसे इंडिकेशन दिखा दिए हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी टॉप मॉडल्स के करीबन 20% प्राइस डाउन कर दिए हैं यूएस और यूरोप के अंदर, क्योंकि इकोनॉमिक डाउनटर्न चलना शुरू हो चुका है। उनका मार्केट कैपिटलाइजेशन करीबन एक ट्रिलियन से 400 बिलियन तक पहुंच गया है, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा वरीड हो रखे हैं और उन्होंने अपने टॉप मॉडल्स के प्राइस भी 20% तक कम कर दिए हैं। हालांकि अभी भी वो लीड कर रहे हैं अपने ईवी बेचने के मामले में, लेकिन फिर भी उनको दिख रहा है कुछ ना कुछ, जिसकी वजह से उन्होंने डायरेक्टली 20% ही प्राइस डाउन कर दिया। और इसी के साथ साथ Twitter का भी कुछ ऐसे सोचा जा रहा है कि भैया यहाँ पर यूज़र नेम सेल करने शुरू कर देने चाहिए, लेकिन उससे पहले ये 1.5 बिलियन यूज़र नेम को फ्री कर डालेंगे। तो मतलब फ्री माने कि सबसे ले लेंगे, अगर मेरे पास कोई यूज़र नेम है तो मेरा भी चला जाएगा, आपका भी चला जाएगा, सबसे लेने के बाद में अब जिसको चाहिए वो भैया पैसा पे करो और उसके बाद में उसको यूज़र नेम मिलेगा। तो कुछ ऐसे आइडिया भी लगा रहे हैं ये पैसा कमाने के लिए। दोस्तों नासा के हबल टेलीस्कोप ने कैप्चर किया एक स्टार को जिसकी वो कुछ लास्ट फाइनल मोमेंट थी, क्योंकि उसको ब्लैक होल ने कैप्चर कर लिया। हालांकि ये इलिस्ट्रेट करके बताया गया है कि किस तरीके से पूरा की पूरी चीज़ें हुई हैं कि एक नॉर्मल स्टार निकल रहा था एक मैसिव ब्लैक होल के पास से, तभी उसकी सारी की सारी आउटर गैसेस को वो कैप्चर कर लेता है और उसको भी निगलना चालू कर देता है और एक डोनट शेप बन जाती है, क्योंकि यहाँ पर ट्रिमेंडस अमाउंट ऑफ लाइट्स और हाई एनर्जी रेडिएशन दिखता है जैसे ही वो उस पूरे के पूरे स्टार को अपने अंदर खींच लेता है। दोस्तों सारी दुनिया से टेक एम्प्लॉयज कुछ इस तरीके से निकाले जा रहे हैं कि अब एक वेबसाइट तक शुरू हो चुकी है उनको ट्रैक करने के लिए। जैसे कोविड शुरू हुआ था ना कि कोविड को ट्रैक करते रहते थे कि इतने यहाँ से केस निकल गए उतने वहाँ से, इसी तरीके से अब ले ऑफ डॉट फाई नाम की एक वेबसाइट शुरू हो चुकी है जो कि ट्रैक कर रही है दुनिया भर के बड़ी बड़ी टेक कंपनीज को कि ये किस तरीके से अपने एम्प्लॉयज़ को निकाल रहे हैं, जो कि बताती है 2023 की शुरुआत में ही 1600 एम्प्लॉयज़ पर डे निकाले जा रहे हैं ऑन एवरेज, क्योंकि अब तक 24,000 से ज़्यादा टेक एम्प्लॉयज़ को निकाल दिया गया है सिर्फ 16 दिन के अंदर ही। तो मतलब शायद ये पहली जनवरी को गए नहीं होंगे, जिसकी वजह से ऐसा हुआ होगा कि अब तुम सारे साल ही जॉब करने नहीं जाओगे, तो शायद ऐसा इनके साथ में हुआ है जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें इनको देखनी पड़ रही है। तो मतलब हैरान कर देने वाली बात है कि अभी सिर्फ 16 दिन हुए हैं और 24,000 एम्प्लॉयज़ को निकाला जा चुका है। दोस्तों यूएस का एक टाउन है जो कि वुडलैंड है नॉर्थ कैरोलिना के अंदर, जहां पर एक रिटायर्ड साइंस टीचर ने एक भ्रम फैला रखा है वहां के लोगों के अंदर कि सोलर पैनल लगाने से सूरज की रोशनी को हम अपनी तरफ आकर्षित करते हैं, खींचते हैं, जिस तरीके से ब्लैक होल खींच रहा है उस स्टार को, और उससे होगा क्या, हम इंसानों को कैंसर होने लग जाएगा, पेड़ पौधे ग्रो नहीं होएंगे अगर इस तरीके से हम सूरज की एनर्जी इन सोलर पैनल के थ्रू खींचने लग जाएंगे। हालांकि ये इलेक्ट्रिसिटी तो जनरेट करते हैं, लेकिन इससे बहुत सारे हार्म भी होंगे हमको और हाउसेस के प्राइस बढ़ जाएंगे, जिसकी वजह से वहाँ के टाउन वाले सोलर पैनल लगाने से ही मना कर गए हैं।